हालो फ्रेंड वेल्कम बैक टो माई चैनल डॉली बेटी डिप स्रेंड्स आज की वीडियो में आपका स्वागत है उमीद करते हूं आप सब बहुत बढ़ी लाओंगे अक्सर बाल लंबे करने का शोन खारें को रहता है लेकिन होता क्या है कि कुछ रिम्एकल वाले प्रोड़क्ट हम लगाते हैं जिससे हमारे बाल लंबे होने की बजाए جढ़ने girl हो जाते हैं तो अगर हम घर पे बनाते हैं, तो हमें समस्य ये रहती है कि हम बनाएं कैसे, क्योंकि टब होता है, तो इस चीज के चक्कर में उलज के रह जाते हैं, और बाहले हमारे वैसे वैसे रुखे भी रहते हैं, और लंबे भी नहीं होते हैं. तो friends आज मैं जो remedy आपके साथ share करने जारी वो इतनी easy है कि आपको बनाना मुश्किल नहीं होगा, आपको ingredients अपने घर पे मिल जाएंगे, आपको बाहर कहीं नहीं जाना पड़ेगा, without chemical आप अपने घर में बड़ी जल्दी से सिर्फ 2 minute लगेंगे आपको बनाते हुए, तो बह अगर नहीं है तो बजार से भी कड़ी पता बड़ी जली मिल जाता है, हम अकसर घर में रखते भी हैं, तो थोड़ा सा मुठी पर कड़ी पता ले लें, उसके अदर एक चमच कच्छे चावल का डाल दें, एक चोटा प्यास डाल दें काटके, और उसके अदर एक चोटा सा अद्रक का टुकड़ा, यानि दो इंच अद्रक का टुकड़ा, साथ ही दो चमच सरसों का तेल, तो यह सारे चीजों को अच्छे से ग्राइंट कर लें, तो है ना फ्रेंट्स, इजी, यह सारे चीज़े आपको घर में मिल जाएगी न, आपको कहीं जाने की जूरूर तो न नहीं, कॉटन लें, कॉटन बॉल लें, या सिंपल कॉटन लेंके, डिप करके इस तरह से आपने बालों में स्कैल्प के अंदर लगाना है, आपकी ग्रोध जो है, आपके बाल इतने लंबे हो जाएगे, आप सोच भी नहीं सकते, तो फ्रेंट्स, उमीद करते हो, आपको य नहीं टिप्स का फायदा उठा से, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, एक नहीं और इजी रेमिटी के साथ, के बाबाई, टेकिए, ठीकिर,